हेलो एवरीवन, आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसका नाम है सिंपल स्टेन। तो सिंपल Staining हम करते क्यों हैं और सिंपल Staining होता क्या है? तो व्यूअर्स, जैसा कि हम जानते हैं कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वैसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको हम नेकेड आई से नहीं देख सकते। मतलब बैक्टीरिया को हम नेकेड आई से नहीं देख सकते, उनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। एंड माइक्रोस्कोप में भी हम उनको तब देख पाते हैं जब हम उनकी Staining करते हैं। तो Staining के काफ़ी सारे टेक्निक्स हैं, जिसमें से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टेक्निक है simple Staining. Simple Staining technique जो है वो काफ़ी क्विक और इजी टेक्निक है, जिससे हम बैक्टीरिया के सेल के शेप को, साइज़ को और अरेंजमेंट्स को पता कर सकते हैं। जैसा कि इसका नेम सजेस्ट करता है सिंपल Staining, सिंपल Staining काफ़ी सिंपल Staining प्रोसीजर होता है जिसमें सिर्फ सिंगल स्टेन का यूज़ किया जाता है। हम यहाँ पे कोई भी बेसिक डाई जैसे कि methylene blue, safranin, crystal violet etcetera उसको यूज़ कर सकते हैं बैक्टीरियल सेल को स्टेन करने के लिए। फ्रेंड्स, एक बार वापस से रिपीट कर रही हूँ कि सिंपल Staining प्रोसीजर काफ़ी सिंपल होता है जैसा कि इसका नेम सजेस्ट करता है, और ये काफ़ी इजी एंड क्विक वे होता है बैक्टीरियल सेल के शेप, साइज़ और अरेंजमेंट्स को पता करने के लिए। यहाँ पे हम कोई भी बेसिक डाई यूज़ कर सकते हैं as a stain, methylene blue, safranin, crystal violet etcetera, किसी भी डाई को हम यूज़ कर सकते हैं बैक्टीरियल सेल को स्टेन करने के लिए। आइए तो अब हम देखते हैं कि बैक्टीरियल सेल को हम स्टेन कैसे करते हैं, प्रोसीजर क्या होता है सिंपल Staining का। तो फर्स्टली हमें क्लीन ग्लास स्लाइड लेना होता है जो कि ग्रीस फ्री होना चाहिए। अब हम स्लाइड को ग्रीस फ्री कैसे करेंगे, तो हम उसको वॉश करेंगे ग्लास स्लाइड को सोप वाटर से, एंड then हम उसको एयर ड्राई करेंगे एंड हम उसको फ्लेम के ऊपर से पास करेंगे दो तीन मिनट, एंड then हम उस क्लीन ग्लास स्लाइड पे स्मीयर प्रिपेयर करेंगे। स्मीयर प्रिपेयर करने के बाद हम स्मीयर को हीट फिक्स करेंगे एंड then हम स्मीयर को कवर करेंगे मिथिलीन ब्लू से। यहाँ पे हमने स्टेन करने के लिए जो डाई यूज़ किया है वो है मिथिलीन ब्लू। तो हम कवर करेंगे स्मीयर को मिथिलीन ब्लू से एंड then हम उसको टू टू थ्री मिनट्स के लिए छोड़ देंगे।
Then हम वॉश करेंगे अपने ग्लास स्लाइड को डिस्टिल्ड वाटर से। एंड वॉश करने के बाद हम जो भी एक्स्ट्रा स्टेन है उसको प्रॉपरली वॉश करेंगे। एंड then wash करने के बाद हम क्या करेंगे, अपने स्लाइड को वाइप आउट करेंगे। एंड then अपने स्लाइड को हम माइक्रोस्कोप में ऑयल इमर्सन अप्लाई करने के बाद हंड्रेड एक्स के मैग्निफिकेशन पे देखेंगे। अब मैं आपको बताती हूँ एक बार सिंपल तरीके से कि क्या प्रोसीजर होता है सिंपल स्टेन को परफॉर्म करने के लिए। जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, सबसे पहले हमने क्लीन ग्लास स्लाइड लिया एंड उस पर हमने स्मीयर प्रिपेयर किया। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने कल्चर का थिन स्मीयर प्रिपेयर कर लिया है ग्लास स्लाइड पे। Then हमने उसको एयर ड्राई किया एंड then heat fix किया। ध्यान रखना है कि हमें यहाँ पे ज़्यादा देर के लिए हीट फिक्स नहीं करना है। हम तीन से चार बार उसको फ्लेम के ऊपर से पास करेंगे अपने स्लाइड को। हीट फिक्स करने के बाद हमने उसे फ्लड किया स्टेन से, जो कि यहाँ पे हमने मिथिलीन ब्लू को यूज़ किया है एज स्टेन। आफ्टर Staining हमने वॉश किया अपनी स्लाइड को, then उसको ब्लॉट ड्राई किया एंड ब्लॉट ड्राई करने के बाद ऑयल इमर्सन अप्लाई किया स्लाइड पे एंड हंड्रेड एक्स मैग्निफिकेशन पे हमने माइक्रोस्कोप में उसको देखा। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताती हूँ कि बेसिकली ये जो स्टेप्स हैं उन सारे स्टेप्स में हुए क्या हैं। तो होता क्या है, ये जो स्टेन्स हम अप्लाई कर रहे हैं और जो बैक्टीरियल सेल के कंपोनेंट्स हैं वो आपस में रिएक्ट करते हैं। जो बैक्टीरियल सेल के कंपोनेंट्स हैं वो नेगेटिवली चार्ज्ड होते हैं कार्बोक्सिल ग्रुप के प्रेजेंस की वजह से, और जो स्टेन हम अप्लाई कर रहे हैं वो पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं। तो ये स्टेन्स के और कार्बोक्सिल ग्रुप के बैक्टीरियल सेल के कंपोनेंट्स पे कार्बोक्सिल ग्रुप के प्रेजेंस की वजह से ये आपस में अडहेयर कर जाते हैं सेल सरफेस पे। एंड आफ्टर Staining हम बैक्टीरिया की मॉर्फोलॉजी को आसानी से माइक्रोस्कोप में देख पाते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया की शेप को, साइज़ को और अरेंजमेंट्स को। अब आप जो टेक्निक्स हमने यूज़ किए हैं उसमें स्टेप बाय स्टेप क्या चेंजेस आए हैं आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि बैक्टीरियल सेल जो है वो नेगेटिवली चार्ज्ड है। बैक्टीरियल सेल के जो कंपोनेंट्स है कार्बोक्सिल ग्रुप के प्रेजेंस की वजह से वो नेगेटिवली चार्ज्ड है। जो हमने बेसिक डाई यूज़ किया है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड है। एंड then die attach हो गया है बैक्टीरियल सेल से, क्योंकि बैक्टीरियल सेल जो है वो नेगेटिवली चार्ज है और डाई पॉजिटिवली चार्ज है, तो ये अटैच हो गए हैं। एंड ये आप देख सकते हैं कि स्टेन्ड बैक्टीरियल सेल्स हमें दिख रहे हैं। फिर जब हम माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो हमें जो बैक्टीरिया है वो स्टेन्ड बैक्टीरिया हमें माइक्रोस्कोप में दिख जाएंगे। कलर डिपेंड करता है कि हमने कौन सा स्टेन यूज़ किया है, उस स्टेन के वजह से हमें कलर्स, बैक्टीरिया के कलर अलग-अलग दिखेंगे। और जैसा कि हम जानते हैं, आप इस इमेज में देख सकते हैं माइक्रोस्कोप व्यू है बैक्टीरिया का, जिसमें एक तरफ आप ब्लू कलर का कोकाई शेप देख पा रहे हैं बैक्टीरिया का और दूसरी तरफ आप बेसिलस शेप देख पा रहे हैं पिंक कलर में। यानी कि बहुत ही इजी है इस स्टेप को परफॉर्म करना और बहुत ही इजी है बैक्टीरिया की मॉर्फोलॉजी की स्टडी करना इस Staining प्रोसीजर से। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि सिंपल Staining प्रोसीजर का यूज़ डायग्नोस्टिक लेबोरेटरीज़ में नहीं किया जाता है ज़्यादातर। इसका यूज़ इसलिए किया जाता है क्योंकि ये काफ़ी इजी होता है परफॉर्म करना और काफ़ी क्विक होता है, और यीस्ट सेल से डिफ्रेंशिएट करने के लिए बैक्टीरियल सेल को इस स्टेप को, इस टेक्निक को, प्रोसीजर को हम अप्लाई करते हैं और फॉलो करते हैं। इस प्रोसीजर से हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में। तो व्यूअर्स, आपको कैसा लगा आप मुझे मेरे नेक्स्ट वीडियोस में या इस वीडियो के कमेंट में बता सकते हैं। Thank you so much.